मोबाइल फोन के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग और मोबाइल फोटोग्राफी में दो चार चीजें काफी ज्यादा जरूरी है आज के समय में। जिसकी बात करें Stabilization की, यार OIS आता है, EIS आता है, यहां तक की बात करें अब तो Gimbal Stabilization के बारे में भी बातें हो रही है। अरे iPhone में तो यार Sensor shift OIS आता है। यार इन सब में डिफरेंस क्या होता है, कौन सी चीज यहाँ पे बेस्ट है, कौन सी चीज यहाँ पे गूगल वाले प्रेफर करते हैं। यार लोगों के मन में थोड़े बहुत कंफ्यूजन है, कुछ डाउट्स यहाँ पे क्लियर करते हैं अपन, और ये भी पता लगाते हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पे मोबाइल फोन जो एंड्रॉइड में आते हैं और उसमें इतनी बेकार वीडियो रिकॉर्डिंग भी क्यों होती है। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर देना। देखो सबसे पहले बात करने वाला हूँ, अब EIS होता है, OIS होता है, लेकिन इससे पहले कंपनियां जो थी ना वो तो इससे एक अलग ही चीज पे चल रही थी, वो था AI, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके Stabilization प्रोवाइड करना मोबाइल फोन की फोटोग्राफी और वीडियो में, जिसके अंदर जायरो का यूज किया जाएगा और sensor से मल्टीपल इमेजेस लेके ये कंपेंसेट किया जाएगा कि आपके हैंड में मूवमेंट हो रहा है कि नहीं आ रहा है। ये कुछ चीज हुआवे के फोन में देखी गई थी। लेकिन अब मुद्दे की बात पे हम OIS और EIS में, OIS में शायद सभी लोगों को पता होगा अभी तक कि एक मूविंग पार्ट रहता है। यहाँ पे जो लेंसेज होते हैं उनके अंदर आपको एक मूवमेंट देखने को मिलता है, जिससे आप यहाँ पे एक स्टेबल इमेजेस ले सकते हैं। लेकिन बात ये कि यहाँ पे सिर्फ एक टू डी प्लेन में काम कर रहा है, यानी कि आपकी एक्स एक्सेस हो गई और आपकी वाई एक्सेस हो गई, वो इसी टू डी प्लेन के अंदर यहाँ पे काम करता है। फोन अगर आपने लेफ्ट हिलाया तो हल्का सा वो रफ शिफ्ट हो जाएगा, राइट हो घुमाया तो राइट की तरफ, ऊपर घुमाया तो नीचे, नीचे घुमाया तो, इससे आपको एक स्टेबल फोटोग्राफी और वीडियो का एक्सपीरियंस दिया जा सकता है। तो ये एक चीज है पीछे कंसेप्ट। देखो इसके साथ बस प्रॉब्लम यहाँ पे जुड़ी है कि जो मूवमेंट होती है lens की वो इतनी ज्यादा कर नहीं सकते। पहली बात, मोबाइल फोन के अंदर जगह काफी कम है, ऊपर से lens ने इतनी जगह ले ली है और इतनी बड़ी चीज को यहाँ पे हिला पाना इतनी छोटी सी जगह में और उससे इतना अच्छा Stabilization दे पाना, वो चीज यहाँ पे उनकी गड़बड़ा जाती है। इसलिए यहाँ पे एक छोटी सी इशू बना हुआ है क्योंकि टू डी प्लेन के अंदर ही काम करता है। हालांकि स्टेबिलिटी आपको देखने को मिलती है, अगर आपको फोटोग्राफी वगैरह लेनी है तो यहाँ पे कुछ समय तक अगर आपको थोड़ा बहुत हाथ शेक करेगा तो एक अच्छी इमेजेस ले लेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा ज्यादा शेक करोगे उसमें तो यहाँ पे ब्लर वगैरह आ सकता है। सिमिलर कहानी वीडियो के साथ भी है। वीडियो के अंदर Stabilization अच्छे तरीके से काम करता है OIS के अंदर, लेकिन वहां पे एक प्रॉब्लम आ जाती है। वो ये प्रॉब्लम आ जाती है कि अगर आपका हाथ यहाँ पे ज्यादा शेक कर गया तो उसके अंदर भी काफी अनस्टेबल वीडियो बन सकता है। ये एक चीज रहती है। और इसके साथ ही बात आती है EIS की, इलेक्ट्रॉनिक Image Stabilization. ये पूरी डिजिटल चीज है और सिंपल सी बात यह कि यहाँ पे आप कोई भी वीडियो आप देख रहे हो या फिर शूट कर रहे हो तो उसका जो पार्ट रहता है वन थर्ड पार्ट यहाँ पे क्रॉप आउट हो जाता है और सिर्फ टू थर्ड इमेज होती है वो ही यहाँ पे आप देख सकते हो, क्योंकि वन बाई थ्री जो यूज किया जा रहा है वो यूज किया जाएगा कंपेंसेशन करने के लिए कि आपने हाथ अगर आपका हिल गया तो उसके अंदर जायरोस्कोप लगा रहेगा, वो यहाँ पे कैलकुलेट करे कि आपका हाथ कितना वगैरह हिला और बाद में सॉफ्टवेयर का यूज करके उसकी इमेज को यहाँ पे शिफ्ट किया जाएगा ताकि आपको एक स्टेबल यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग का एक्सपीरियंस दिया जा सके। टू थर्ड इमेज जो रहती है कैप्चर कर रहा है सिर्फ आप उसे ही देख सकते हो अपनी स्क्रीन पे। वन थर्ड वाले पार्ट को यहाँ पे सिर्फ रखा जाता है मार्जिन के लिए ताकि उसका यूज किया जा सके Stabilization के लिए। और ये सबसे ज्यादा सिंपल तरीका है कि मोबाइल फोन के अंदर वीडियो रिकॉर्डिंग में EIS काम कर रहा है या OIS काम कर रहा है। अगर वीडियो यहाँ पे आपका क्रॉप हो रहा है डेफिनेटली वहां पे EIS यहाँ पे किक इन हो रहा है, और सिर्फ और सिर्फ अगर OIS यहाँ पे काम कर रहा है तो वीडियो बिल्कुल भी क्रॉप नहीं होगा और आपको फुल फ्लैश चीज देखने को मिलेगी। हालांकि बात की जाए तो ये कुछ चीजें, लेकिन इसके साथ ही बात करें तो मार्केट में Gimbal Stabilization आ गया है, इसके साथ ही iPhone में Sensor shift आ गया है, और इनसे अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती थी तो फिर गिम्बल और Sensor shift OIS जो रहता है iPhone में उससे क्यों इंप्लीमेंट किया गया। देखो Gimbal Stabilization आया था, Vivo ने निकाला था, और Vivo ने जो Gimbal Stabilization बनाया था, अब ये ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा गिम्बल आपने उठा के डाल दिया, वो नहीं है चीज। एग्जैक्टली जो चीज यहाँ पे लोग कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि आपका जो OIS होता है उसी को यहाँ पे बेटर कर रहे हैं। OIS पहले यहाँ पे टू डी स्पेस में मूव कर रहा था, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में, आगे पीछे तक जा नहीं सकता था, अब उसको आगे पीछे ले जाने की कर दी फ्लेक्सिबिलिटी। इसके साथ ही वो थोड़ा टेढ़ा हो सकता है और उसके अंदर मूवमेंट हो सकता है। ये चीज उन्होंने करी। कहने का मतलब है कि उन्होंने OIS वाली चीज को ही बेटर बनाया, उसे जिम्बल यहाँ पे नाम उन्होंने दे दिया, जिससे आप कोई भी वीडियो फोटोग्राफी करें तो आपका फोन किसी भी एंगल पे हिल जाए, ऊपर हो जाए, नीचे हो जाए, आपको एक Stabilization बेटर देखने को मिलेगा। और ये चीज कोई गिमिक नहीं है, ये उसी OIS को लेके उसे एक एडवांस लेवल पे ले गए। लेकिन बात यहाँ पे है कि ज्यादातर जिन फोन्स में ये चीज आती है उनके अंदर यहाँ पे जो अल्ट्रा वाइड एंगल lens होता है वहां पे इस चीज को यूज किया जाता है। पता है क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो Gimbal Stabilization जो चीज बनाई गई है ये बनाई गई है प्राइमरली वीडियो रिकॉर्डिंग वगैरह के लिए, और यहाँ पे जब अल्ट्रा वाइड एंगल के अंदर से इंप्लीमेंट करेंगे तो यहाँ पे अकेले से जिम्बल का यूज नहीं कर रहे, ये यहाँ पे यूज करेंगे इसके साथ ही EIS का भी। यानी कि पहली बात अल्ट्रा वाइड एंगल lens में आप बहुत लंबा फील्ड ऑफ व्यू यहाँ पे कैप्चर कर सकते हो और उसके अंदर क्रॉप कर पाना काफी ज्यादा आसान रहता है, और उसके ऊपर से जिम्बल है, EIS है, तो इसका कॉम्बिनेशन बना के आप बहुत ही ज्यादा स्टेबल वीडियो ले सकते हो। खासतौर पे Vivo के फोन में जिनमें आपको गिम्बल वगैरह देखने को मिलता है, एक्स सेवेंटी प्रो प्लस जैसे फोन हो गए, उनके अंदर अल्ट्रा स्टेडी मोड में जहां अल्ट्रा वाइड एंगल से वीडियो रिकॉर्ड होता है उस वीडियो के अंदर बहुत ही जबरदस्त स्टेबल शॉट्स लिए जा सकते हैं। ये चीज यहाँ पे काफी अच्छी थी। हालांकि ये प्राइमरली उन्होंने यूज किया था वीडियोग्राफी के लिए, ये उसको थोड़ा बेटर बनाता है। फोटोग्राफी में मेन camera में इतना ज्यादा इंपैक्ट इसका नहीं पड़ रहा था, क्योंकि एक छोटी सी प्रॉब्लम आ जाती है फोटोग्राफी में ये कि जब आप फोटोग्राफी में OIS है किसी भी चीज का यूज करो तो शटर लंबे समय तक खुला रहेगा, आपका हाथ थोड़ा बहुत शेक करेगा, चलो उस चीज को यहाँ पे बैलेंस कर दिया। प्रॉब्लम आती जिस सब्जेक्ट की आप फोटो ले रहे हो। मैं एक इंसान हूं, अगर मैं फोटो में कुछ सेकंड तक खड़ा रहा अच्छे तरीके से तो मेरी फोटो शार्प आएगी, लेकिन अगर मैं हिल गया, थोड़ा बहुत भी हाथ पैर हिल गए, ऊपर नीचे हो गया, मोशन ब्लर इमेज इसके अंदर आया क्योंकि ये लॉन्ग एक्सपोजर फोटोग्राफ ले रहा है। ये एक छोटा सा इशू अभी भी बना हुआ है, इसलिए काफी सारी कंपनीज एल्गोरिथम वगैरह से इसको सॉल्व करने की कोशिश करती हैं। वहीं बात करें एप्पल के iPhone की, देखो एप्पल के iPhone में यहाँ पे आपको मिलता है Sensor shift OIS।
अब देखा जाए तो ये सब कंपेयर कर सकते हैं एग्जैक्टली इन बॉडी Stabilization जो मिररलेस cameras में आता है, जहां पे जो sensor होता है वो मूव करता है, आपके आगे का जो lens है उसके अंदर कोई मूवमेंट नहीं होता, लेकिन वो भी टू डी स्पेस में मूव करता है, लेकिन आउटपुट और रिजल्ट्स यहाँ पे आपको काफी बेहतरीन देखने को मिलते हैं। इसलिए iPhone में फोटोग्राफी और वीडियो की जो क्वालिटी रहती है वो काफी अच्छी रहती है, one of the key reason है ये। लेकिन फिर बात आती है कि आखिर इनमें से बेस्ट पॉसिबल इंप्लीमेंटेशन कौन है। देखो बात की जाए तो यहाँ पे सभी बेस्ट है अपनी अपनी जगह, लेकिन बात की जाए तो यहाँ पे सबसे बेस्ट पॉसिबल जो कॉम्बिनेशन है वो है OIS और EIS का कॉम्बिनेशन। अगर आप सिर्फ OIS पे रिलाई करोगे तो कई बार ऐसा होता है कि आपने फ़ोन बहुत तेज़ी से यहाँ पे हिला दिया तो अंदर की मोटर उस तरीके से कंपेंसेट नहीं कर पाती, तो वो एक चीज़ रहती है। इसी के साथ ही बात की जाए तो एक लिमिटेड एरिया तक वो काम करती है, आपको ज़्यादा डिग्री ऑफ फ्रीडम्स नहीं मिलती जैसे जिम्बल में मिलती है, इसीलिए OIS की भी अपनी लिमिटेशन है। EIS के साथ अलोन उसके साथ प्रॉब्लम पता है क्या है, इमेज सबसे पहले क्रॉप हो जाती है और लो लाइट के अंदर जहां पे EIS इंप्लीमेंटेशन अच्छे से नहीं किया जाता वहां पे आपको जिटरीनेस देखने को मिलती है, वहां पे आपको अलग से आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलते हैं। अगर आपने थोड़ा सा भी camera शेक किया ना आपको ब्लर देखने को मिलेगा, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होगी, और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और यही प्रॉब्लम है मेजॉरिटी एंड्रॉइड फ़ोन के साथ। जितने भी सस्ते एंड्रॉइड फ़ोन आते हैं, फ्लैगशिप लेवल को मैं छोड़ दूं, नीचे के जितने भी हैं सब में जो वीडियो की क्वालिटी वो बिल्कुल ही खराब है। किसी में देखा जाए तो कलर सही नहीं आते, Stabilization नहीं आता, चलो Stabilization यहाँ पे सही आ गया लेकिन वीडियो की क्वालिटी नहीं आती। ये सबसे बड़ी कोर प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम देखा तो आपको फ्लैगशिप महंगे फोन में नहीं मिलती। स्पेशली बात करें Vivo के एक्स सीरीज के फोन देखे थे मैंने, उनके अंदर नहीं होता। ओप्पो की फाइंड सीरीज देखी थी, उसके अंदर ऐसा ही कोई इशू नहीं था, वहाँ पे वीडियो कलर स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी थी। सैमसंग के जो फोन्स होते हैं एस सीरीज वाले, जैसे एस ट्वेंटी वन एफ ई हो गया, उनके अंदर वीडियो की क्वालिटी, Stabilization, साथ ही साथ ऑटो फोकसिंग वगैरह ये बहुत ही अच्छी रहती है एंड्रॉयड में। और iPhone में हम जैसी जाते हैं वो यहाँ पे एक नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाता है, क्योंकि हार्डवेयर तो है प्लस वो यहाँ पे EIS, OIS हर चीज़ का अच्छे तरीके से यूज कर रहे हैं और उसके साथ ही आपको बेटर वीडियो निकाल के दे रहे हैं। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे गूगल camera का भी देख लेते हैं, क्योंकि एक जमाने में जब पिक्सल वन यहाँ पे रिलीज हुआ था तो यहाँ पे काफी सारे लोगों ने क्लेम किया था कि गूगल के जो पिक्सल camera होते हैं उसमें OIS क्यों देखने को नहीं मिलता, सिर्फ EIS पे क्यों रिलाई करता है। तो उनका कहना था कि यहाँ पे वो ज्यादा चीजें सॉफ्टवेयर से अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं और हर वक्त वो OIS को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। और उन्होंने बोला था कि exactly at the end of the day ये डिपेंड करता है कि आपको इमेजेस यहाँ पे कैसी मिल रही हैं। लेकिन उनके कहने का मतलब यहाँ पे ये था कि जो OIS रहता है उसका यहाँ पे वो लोग ज्यादातर टाइम फोटोग्राफी के अंदर यूज कर रहे हैं और वीडियो के अंदर यहाँ पे EIS का, ताकि बेटर रिजल्ट्स मिल सकें। लेकिन बाद में उन्हें अपनी गलती पता चली और आगे उन्होंने OIS वगैरह डाला और गूगल camera को और पहले से ज़्यादा बेटर बनाया गूगल पिक्सल के अंदर। तो ये एक चीज़ पीछे की चल रही है। तो हालांकि देखा जाए तो पर्टिकुलरली एक चीज़ यहाँ पे किसी चीज़ को अच्छा नहीं बना सकती, मल्टीपल चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन होता है वो यहाँ पे बेटर होता है। फिलहाल के तौर पे जो OIS है और EIS का कॉम्बिनेशन वीडियो को काफ़ी अच्छा बनाता है।
अकेला OIS यहाँ पे आपकी फोटोग्राफी में काफी अच्छी हेल्प करेगा। और अगर आपको बेटर वीडियो चाहिए या फिर बेटर फोटोग्राफी, बेटर Stabilization चाहिए, जो Gimbal Camera होता है वो यहाँ पे बेनिफिशियल चीज हो सकती है, स्पेशली वीडियो रिकॉर्डिंग के अंदर। और Sensor shift OIS होता है वो वहाँ पे एक ऑलराउंडर पैकेज है जो आपकी वीडियो फोटोग्राफी दोनों जगह में हेल्प कर सकता है। और मिररलेस जैसा एक फीचर वहां पे डालने की कोशिश की गई है। तो ये कुछ चीजें होती है हमारे Stabilization के मामले में। लेकिन at the end of the day ये बात की जाती है कि एग्जैक्टली आपको इमेजेस का आउटपुट कैसे मिल रहा है। अगर आपके मोबाइल फोन में कोई भी फीचर है, कोई चीज नहीं भी है, लेकिन अगर आपको एक अच्छा फोटोग्राफ और अच्छा वीडियो का एक्सपीरियंस मिल रहा है तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि एग्जैक्टली ये किस तरीके से अचीव किया गया, क्योंकि at the end of the day user को तो अच्छी फोटोग्राफ और वीडियो से मतलब है। लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब सारी चीजें फोन के अंदर लेकिन तब भी खराब आउटपुट मिले, तो वो एक दिक्कत होती है कि यार सब चीजें तो डाल दी लेकिन आउटपुट में इंप्रूवमेंट नहीं आया। तो यार कुछ चीजें इस तरीके से काम करती है। बाकी आप लोग अपना ओपिनियन भी बता सकते हैं नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो प्लीज लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपको नेक्स्ट वन में। Good bye.